उन्नीस साल की निकिता कुमारी राजधानी पटना से तेरह सौ किलोमीटर दूर भागकर पंजाब जाती है। वहां पर इसलिए जाती है क्योंकि उसको अपने बॉयफ्रेंड के साथ बिना शादी के लिव इन में रहना था। लिव इन का मतलब कि अपने बॉयफ्रेंड के साथ एक ही घर में रहना था। इधर पटना में मां, बड़ी बहन फोटो लेकर पुलिस के सामने रो रही थी कि हमारी बेटी का किडनैप हो गया। लगभग सत्ताईस दिन पहले निकिता कुमारी अपना घर छोड़कर राजधानी पटना से भागकर पंजाब के संगरूर में गई। वहां पर जाकर अपने बॉयफ्रेंड के साथ मिली और निकिता कुमारी इसलिए भागकर चली गई क्योंकि उसको सिर्फ और सिर्फ अपने बॉयफ्रेंड के साथ शादी के पहले ही एक साथ एक घर में रहना था। अब लगभग एक महीना से बिहार की पुलिस अपहरण का मामला मानकर जांच पड़ताल कर रही थी। जब पुलिस वालों ने पूछा भी कि कहीं कोई उसका बॉयफ्रेंड तो नहीं है, तो घर वाले कहते हैं कि उसका तो आज तक कोई बॉयफ्रेंड नहीं रहा, तो इस आधार पर कहना गलत होगा कि वो कहीं भाग गई है। लेकिन अंततः जब पूरी कहानी पता चली, जब पूरी कहानी निकलकर सबके सामने आया, तो सबके पैरों तले जमीन खिसक गई। उन्नीस साल की निकिता कुमारी की कहानी हम आपको आगे बताएंगे, जो पटना से भागकर तेरह सौ किलोमीटर दूर पंजाब गई सिर्फ अपने बॉयफ्रेंड के साथ रहने के लिए। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप Janta Junction देख रहे हैं। यह वीडियो रोडवेज ऐप के द्वारा प्रायोजित है। रोडवेज बिहार का एक ऐसा स्टार्टअप है जो आपको वन वे टैक्सी राइड और कार पुलिंग की सुविधा बेहद ही कम पैसों में उपलब्ध कराता है। वन वे टैक्सी राइड का मतलब कि अगर आप रोडवेज की टैक्सी से कहीं भी जाएंगे तो आपसे सिर्फ एक तरफ का किराया लिया जाएगा, जो कि बेहद सस्ता होगा। तो अगर रोडवेज के साथ यात्रा का आनंद लेना चाहते हैं तो अभी प्ले स्टोर पर जाइए, वहां पर रोडवेज नाम का ऐप होगा, उसे डाउनलोड कीजिए और यात्रा का आनंद लीजिए। अब आते हैं वापस निकिता कुमारी की कहानी पर। निकिता कुमारी जिसकी उम्र उन्नीस साल है, वह निकिता कुमारी अपने घर से इकतीस जुलाई को यह कहकर निकलती है कि हमको कॉलेज में एडमिशन लेना है। घर वाले सोचते हैं कि बेटी कॉलेज में एडमिशन कराने गई है। इसके बाद दोपहर के लगभग वह कॉल करती है और घबराई हुई आवाज में कहती है कि मम्मी हमको बचा लीजिए, ये लोग कह रहे हैं कि मेरा किडनी निकाल कर बेच देंगे, मेरा अपहरण हो चुका है। इसके बाद निकिता अपना मोबाइल स्विच ऑफ कर लेती है।
घर वाले पुलिस को जाकर एक अगस्त की तारीख को कंप्लेन दर्ज कराते हैं। एफ आई आर दर्ज होने के बाद पुलिस जांच पड़ताल शुरू करती है और एफ आई आर दर्ज होने के बाद पुलिस घर वालों से पूछताछ करती है। आप इधर मां और परिवार के अन्य लोगों को देखिए, अपने हाथ में छोटा सा फोटो लेकर अपनी बेटी को मां दिखाती हैं, कहती हैं कि यही तो मेरी बेटी है जो गायब हो गई। और बेटी पटना से भागकर पंजाब के संगरूर में अपने बॉयफ्रेंड के साथ घूमने घूम रही थी, अपने बॉयफ्रेंड के साथ ऐशो आराम कर रही थी। अब Patna Police को निकिता के मोबाइल का लोकेशन पता चला पंजाब के संगरूर में। पंजाब पुलिस से कांटेक्ट किया गया, वहां पर बातचीत हुई, तब पता चला कि निकिता कुमारी नाम की पटना की एक लड़की ने वहां की अदालत में अपने बॉयफ्रेंड के साथ एक पिटीशन दायर किया है। पिटीशन क्या दायर किया है तो उसने इस बात की इजाजत कोर्ट से मांगी थी कि हमको और हमारे बॉयफ्रेंड को लिव इन में रहने दिया जाए, कोई हमको परेशान ना करे, इस बात का आदेश अदालत जारी कर दे। जब Patna Police को पिटीशन के बारे में पता चला तो Patna Police को पता चल गया कि यही निकिता कुमारी है जो यहां से पूरी नाटक की कहानी रचकर गायब होती है और पंजाब में अपने बॉयफ्रेंड के साथ इस वक्त पर रुकी हुई है। अब आगे निकिता से कांटेक्ट होता है, बातचीत होती है और इसके बाद पूरी कहानी निकलकर सामने आती है कि कैसे निकिता गायब नहीं हुई, उसका अपहरण नहीं हुआ, किसी ने उसका किडनी नहीं निकाला, बल्कि वह खुद ब खुद पटना से भागकर पंजाब चली गई, केवल और केवल अपने बॉयफ्रेंड के साथ लिव इन में रहने के लिए। और इधर माँ, बड़ी बहन, हर कोई फोटो लेकर पुलिस के सामने रो रहा था, फोटो दिखा रहा था कि ये मेरी बेटी है, ये मेरी छोटी बहन है, इसको बचा लीजिए, इसका तो किडनी निकाल लेंगे। फिलहाल पूरी कहानी अब सामने आ चुकी है। लगभग सत्ताईस दिनों से जिस निकिता कुमारी की तलाश पुलिस कर रही थी, वो निकिता कुमारी पंजाब के संगरूर में अपने बॉयफ्रेंड के साथ घूम रही है। अपने बॉयफ्रेंड के साथ वो बिना शादी के, शादी के पहले ही लिव इन में रहना चाहती है और इसीलिए वो अपना घर छोड़कर भाग गई है। अब आगे और कुछ अगर अपडेट आएगा और जानकारी आएगी तो सब कुछ आप तक पहुंचाएंगे, लेकिन फिलहाल जिस उन्नीस साल की लड़की के अपहरण को लेकर तमाम प्रकार के सवाल उठाए गए सरकार पर, प्रशासन पर, उसकी अब असली कहानी निकलकर सामने आ चुकी है। आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। कैमरे के विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।